हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे वीडियो पर। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं इस तेजपत्ते के बारे में। दोस्तों, ये तेजपत्ते में बहुत सारे विटामिन एलिमेंट्स पाए जाते हैं और इसको हम लोग क्या करते हैं कि सब्ज़ी जब बनाते हैं तो इसको हम लोग तड़का लगाने की काम करते हैं। लेकिन दोस्तों, ये सब्ज़ी को स्वाद तो करती हैं, सब्ज़ी में ये तो प्रोटीन प्रोवाइड करती है, लेकिन ये पौधे पर भी कुछ ऐसा इसमें विटामिन्स है जो पौधे पर भी ये बहुत ही बढ़िया काम करती है। वो हमें पता नहीं रहती है, लेकिन आप अगर इसको यूज़ करके आजमा कर देखिए तो ये बहुत ही तेजपत्ते का फ़ायदा है, क्योंकि इसमें बहुत सारे विटामिन्स है, जैसे कि पोटेशियम है, मैग्नीशियम है, कार्बन है, ये सारे तत्व इसमें मौजूद है, पोटास है, ये सारे इसमें मौजूद है। और इसको आप इसको आप किस तरह से यूज़ करोगे सो भी मैं तो दोस्तों इसको हम पौधे पर इस तरह से इस्तेमाल करेंगे तो ये पौधे पर बहुत ही बढ़िया। तो दोस्तों हम यहाँ पर आपको हम आपको यहाँ पर दिखा रहे थे इस तरह से देखिए पौधे पर आपको यूज़ करना है। ये हमारा विस्कर्स का पौधा है और इसमें फ्लावरिंग भी बहुत ही अच्छे तरीके से आ रहे हैं, लेकिन इस चीज़ को हम तो फिर हम इसको यूज़ करेंगे और इस तरह से ये जब तेजपत्ते को हम यूज़ करना जानते हैं और किस तरह से यूज़ करना जानते हैं, सो भी मैं आपको अपनी वीडियो पर दिखाऊँगी कि कैसे करना है, किस चीज़ को इस यहाँ पर भी देखिए ये हमारे बिल्कुल पिंक कलर का विस्कर्स का पौधा है, इसमें भी यूज़ करेंगे। ये देखिए हमारे ये मधुकामिनी का पौधा है। आप हर पौधे पर अगर इस चीज़ का यूज़ करते हो तो इससे आपका प्लांट्स बहुत ही सुंदर और घने होंगे और इससे इसमें फ्लावरिंग भी बहुत ही अधिक मात्रा में होगी, क्योंकि अभी देखिए इसमें थोड़े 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 फूल आना स्टार्ट हुई है इस चीज़ को यूज़ कर कर। और भी हम दिखाते हैं यहाँ पर हमारे जो गेंदे का प्लांट्स है उसमें भी हमारा ग्रोथ अच्छी कर रही है और इसमें फ्लावरिंग भी बहुत ही बढ़िया तरह से आ रही है। तो आपको हम दिखा रहे हैं कि इस चीज़ को यूज़ करिए, आप किन किन पौधे पर यूज़ करें वो मैं दिखा रही हूँ कि कोई हर पौधे पर ये न्यूट्रिशन, पोटेशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम हर चीज़ का ये पूर्ति करती है। तो दोस्तों इस तेजपत्ते को हम लोग क्या करते हैं, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग प्लांट्स पर इसको उबालकर उसको ठंड कर कर पौधे पर डालते हैं। इसका जो एलिमेंट्स रहती है वो पानी में अच्छी तरह से घुलकर निकल जाती है और इससे निकलने के बाद हम उस पानी को डाइल्यूट कर कर ठंडे कर कर उसमें मिक्स करते हैं। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं यूज कर कर कि इस पत्तियां को यूज कैसे करना है। तो आपको इसके साथ साथ क्या क्या लेना है चीज़ को भी हम आपको दिखाऊंगी अभी।
दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि हमको लेना क्या है। तो ये हमारे केले के छिलके, अगर आपके पास ताज़े हैं तो ताज़े ले ले इस तरह से, और नहीं तो फिर आपके पास अगर सूखा हुआ केले का है तो वो भी आप ले सकते हो, क्योंकि इसमें जानते हैं पोटेशियम बहुत ही मात्रे में, भरपूर मात्रे में पाया जाता है और इससे आपका प्लांट्स बहुत ही बढ़िया हो जाती है। इसको हम लोग पौधे पर यूज कर कर भी दिखाए हैं, इससे के छिलके को भी यूज कर कर दिला दिखाए हैं और इनका फर्टिलाइजर भी हम बनाकर दिखाए हैं। इस तरह से अगर केले के छिलके हैं तो उसको आप यूज करें। तो कैसे यूज करना है सो भी मैं आपको दिखाऊंगी, क्योंकि ये हमारे केले, केले का छिलका जो है वो पौधे पर डालते जब हैं तो उसका बहुत ही बढ़िया काम करती है। तो हमें लेना क्या है, चलिए हम आपको दिखाते हैं कि आप सबसे पहले इस चीज़ को हाफ लीटर पानी ले लें और हाफ लीटर पानी में इस केले के छिलके को इस तरह से डुबो लें। डुबोने से क्या होगा कि आपका प्लांट्स में ये इसका जो विटामिन्स है वो बहुत ही बढ़िया तरह से बनकर रेडी हो जाएगी। तो हम यहाँ पर केले का छिलका कम से कम हाफ लीटर पानी में हम केले का छिलका दो से तीन लिए हैं, इतना ही ले, ज़्यादा लेने से भी पौधे पर नुकसान होती है। तो आप हम यहाँ पर इतना ही यूज कर रहे हैं। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं तेजपत्ती। तो आपको तेजपत्ती किस तरह से लेना होगा, कि कैसा लेना हो होगा, सो मैं आपको दिखाती हूँ। दोस्तों, तेजपत्ता तो ताज़ा होती है और ये सूखे रहते हैं, लेकिन जिस पत्ते में इस तरह से आपका चित्तीपन बना है तो उस पौधे को उस पत्ते को लीजिए, क्योंकि इस पत्ते में सारे एलिमेंट्स जो देख रहे हो इस तरह से ब्लैक ब्लैक, वो ब्लैक पानी में अगर घुलेगी तो इसका प्रोटीन बहुत ही बेहतरीन काम करेगी। तो आपको इस तरह से लेना है। यहाँ पर आप कम से कम तीन चार ब्लैक पत्ते को इस यहाँ पर डाल दे और डालने के बाद आप इसको ढककर छोड़ देना है। इस तरह से मैच्योर होने के लिए इसमें छोड़ दे, क्योंकि मैंने यहाँ पर डाली हूँ और डालकर तो यहाँ पर मैं डालकर दिखाई हूँ आपको। अब आपको इसको क्या करना है, इसको कम से कम आप दो घंटे के लिए नहीं तो दो दिन के लिए आप ढककर छोड़ दें। तो दोस्तों आइए, हमारा दो दिन हो चुका है। अब हम आपको दिखाते हैं इसका रिस्पॉन्स कि इसका रिस्पॉन्स किस तरह से यहाँ रेडी है। तो देखिए, ये हमारा प्लांट्स जो है, प्लांट्स पर डालने के लिए ये किस तरह से हमारा रेडी हो चुकी है। इनके देखिए किस तरह से यहाँ पर ही ब्लैक ब्लैक जैसे छाछ बने हो गए हैं। और ये देखिए, मैंने आपको बनाकर यहाँ पर रखी हूँ। ये दोनों मैंने अलग अलग डिब्बे में बनाकर रखी हूँ, जो आप देख सकते हो। ये पहले से मैंने बनाकर रखी हूँ और ये मैं अभी बनाई हूँ। तो इसको आप दो दिन के लिए मैच्योर होने के लिए आप रख दें, इसको ढक कर रख दें। लेकिन आपको किस जगह पर रखना है, किस स्थान पर रखना है, वो मैं बताती हूँ। क्योंकि इस चीज़ को अगर आप बनाते हो तो आप ठंडी जगह, ना कि आप धूप में रखें। अगर धूप में रखते हो तो ये क्या होगा, ज़्यादा मैच्योर हो जाएगा। धूप में अगर रखोगे तो एक दिन आप रखें, इससे ज़्यादा ना रखें। तो अब हम आपको इसको दिखाते हैं कि कैसे आपको यूज करना है। तो चलिए।
तो दोस्तों, हम यहाँ पर करीब तीन से तीन लीटर पानी ले लिया है। एक बाल्टी, छोटी सा बाल्टी में आप ले ले। और लेने के बाद ये हमारे जो मैंने यहाँ पर फर्टिलाइज़र बनाई हूँ, इस फर्टिलाइज़र को आपको इस तरह से कर ले और नहीं तो फिर आप चाय छन्नी की मदद से भी छान सकते हो। आप देख सकते हैं कि इसका पानी किस तरह से हमारा बिल्कुल इसका एलिमेंट्स जितना विटामिन था वो निकल चुकी है। तो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने डाल दिया। तो दोस्तों, अब हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह से आपको पानी को मिलाना है। तो इस तरह से आप पानी को अच्छी तरह से इसको मिला ले, क्योंकि मैंने यहाँ पर सादा पानी डाइल्यूट कर ली है और कर कर ये पूरे हमारा चार लीटर बन चुकी है। अब आप सारे प्लांट्स पर डाल सकते हो, जैसे कि यहाँ पर हमारे बिस्कट्स का प्लांट्स है, यहाँ पर देखिए इस तरह से फ्लावरिंग हो रही है। तो यहाँ पर मैं डालकर दिखा, हम डालकर दिखा रहे हैं। उसके बाद गुलाब का, यहाँ पर गेंदा का प्लांट्स है, यहाँ डाल रहे हैं। यहाँ देखिए हमारे गुलाब का है। यहाँ देखिए इस तरह से हमारे सारे प्लांट्स है, तो सारे प्लांट्स में हम डालकर दिखा रही हूँ। इस इलायची का प्लांट्स भी, भी मैंने डाल दिया है। आप सारे प्लांट्स पर डालो। तो दोस्तों अब हम आपको दिखाते हैं, ये हमारा जो विस्कर्स का प्लांट्स है, तो इसमें सबसे पहले आपको करना क्या है, इस तरह खरपतवार को हटा देना है ताकि हम प्लांट्स पर अच्छी तरह से ग्रोथ करवा सकें। नहीं तो क्या होगा कि हमारा प्लांट्स बिल्कुल ये मरने की कागार में हो जाएगी। तो यहाँ देखिए मैंने चारों तरफ से मिट्टी को गुड़ाई कर ले रही हूँ ताकि ये प्लांट्स पर भी ग्रोथ करे। और इनका जो गुड़ाई करने से क्या होता है, मिट्टी का ऑक्सीजन लेवल है वो बढ़ जाती है। अगर हम मिट्टी को समय से गुड़ाई नहीं करेंगे तो ये पौधे पर ना तो न्यूट्रिशन पहुंचा पाएगी और ना ही ऑक्सीजन पहुंचा पाएगी। तो इस तरह से देखिए हम प्लांट्स पर यहाँ पर गुड़ाई कर दे रही हूँ। ये गुड़ाई करने से बहुत ही बेहतरीन पौधे का रिस्पॉन्स आती है और इससे आपका प्लांट्स भी बहुत ही बढ़िया रहती है। तो चलिए हम आपको अब दिखाते हैं इस पर यूज कर कर। तो सबसे पहले यहाँ पर आप गुड़ाई कर ले, इनकी मिट्टी को हटा ले। यहाँ से पर देखिए मैंने हटा लिया है और गड्ढे बना लिए हैं। और यहाँ पर कम से कम हम चार से पाँच पत्ती जो अभी मैंने पानी में भिगोई थी, उस पत्ती को यहाँ पर इस तरह से आपको डाल देना है। तेज पत्ते को यहाँ पर डाल देना है। डालने के बाद आप इस मिट्टी से फिर दबा दें। दोस्तों ये धीरे धीरे क्या होगा, मिट्टी में सड़ेगी और सड़ने के बाद कंपोस्ट होगा और कंपोस्ट होने के बाद ये प्लांट्स पर अपना काम करेगी। और इसी तरह से आप अपने घर पर प्लांट्स पर हर चीज़ का किचन में छोटे-छोटे जो चीज़ रहते हैं जो हम लोग नहीं जान पाते हैं, उस चीज़ को यूज करने से हमारा प्लांट्स बहुत ही खूबसूरत और अच्छे होते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा मरा मरे हुए प्लांट्स को ये अच्छी भला कर देगी, ये जीवित हो जाएगी और बहुत ही बेहतरीन काम करेगी प्लांट्स पर। तो दोस्तों हमारा जानकारी वीडियो आपको अगर पसंद आए तो आप मेरी वीडियो को करना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।